गुद मॉर्निंग इस्टुडेंट्स, तोडें वी आ गोइंग टू लर्न हाउ टू राइट कैपिटल कर्सिव सी, ओपन योर इंग्लिश राइटिंग नोट बूक, टेक आउट, पेस्ट नमबर एटीन, स्टुडेंट्स, हम क्या करेंगे सबसे पहले, सी डवरू मेंशन करेंगे, एंड डेट मेंशन करेंगे, डेट है हमारी, 4, 7, 2020, लेट्स स्टार्ट, हमें क्या करना है सबसे पहले, सी को किती लाइन में बनाना है, हमारे पास 4 लाइन से, 1, 2, 3, 4, हम सी किती लाइन में बनाते हैं हमेशा, उनली 3 लाइन में, कैसे बनाएंगे, ट्रैसिंग पॉइंट्स पर ट्रैस करते हैं स्टार्ट करेंगे, यहां से 3 लाइन से पिलकुल इस तरह कर्व बनाते हुए, पिंक लाइन से टच करेंगे, एंड कर्व लेते हुए नीचे आएंगे इस तरह से फिर से देखिए दू लाइन से थार्ड लाइन से तच करते हुए पेंट लाइन की उपर तक जाएंगे कर्व बनाते हुए और नीचे आएंगे थार्ड लाइन से स्टार्ट करेंगे कर्व ओपर तच किया फिर थार्ड लाइन से तच करते हुए बनाएंगे क्या बन रहा है हमारा कर्षिप कैपिटल सी सी फॉर क्या होता है सी ए टी कैट प्रॉपर्ली प्रेस करते हुए लाना है पिंक लाइन से कर्व बनाते हुए फोकिस्ट बैंट आपको विल्कुद नीट एंड प्लीन राइट करना है स्लोली स्लोली बनाना है बहुत सुन्दर सुन्दर राइट करना है इस तरह से अब हम क्या करेंगे मैं आपको एक विदाव प्रेसिंग के बनाकर दिखाती हूँ पॉइंट बनाएंगे थर्ड लाइन पर कर्व बनाते हूए पिंक लाइन से टच करेंगे और नीचे लेकर आएंगे इस तरह से पिरसे देखिए थर्ड लाइन पर पॉइंट बनाता कर्व लेते हूए उपर जाएंगे पिंक लाइन से टच करेंगे फिर थर्ड लाइन से टच करते हूए देखिए इस तरह से कर्व लेना है वन मोर टाइम प्रिंक लाइन से टेच करते हुए विल्पो नीट और क्वीन लाइट करना है स्टुराइंट्स और आपको पूरा पेज कम्ट्रीट करना है इस तरह से चलिए अब हम नेक्स पेज़ पर आते हैं नेक्स पेज़ पर आपको क्या करना है स्टुरेंट्स पेज़ डवन मेंचिन करना है एंड डेट मेंचिन करना है सेम डेट, 4, 7, 2020 और ये वाला पेज़ आपका क्या है, होम वर्थ है